नमबर वन देखते हैं और प्रसनावली है 14.1 करविद्यारतियों की एक समुह द्वारा अपने पर्यावरन संचेतना अभियान की अंतरगत एक सर्वेक्षन किया गया जिसमें उन्होंने एक महले में 20 घरों में लगे हुए पौधों के पौधों से संबंदित निम्लेखित आ मां करा एक अत्र देखिया एक मुहला में 20 घर और उस्वेक्षन किया है मतलब कि मंध्य क्या होगा माधने ऊंगया तक यह ब कि मांधं याद करने के लिए कि आप किस विधी का परयोग किया और क्यों ये भी पूछ रहा है कि माधा निकालने के लिए कौन से विधी का आपने परयोग किया है और क्यों परयोग किया है तो देखिए जब भी संख्या छोटी-छोटी संख्या दिखे ना छोटी-छोटी संख्या दी हुए तो उसके लि उन दोनों में से कोई परियोग करते हैं, चोटी-चोटी संक्याय दी गई है, इसलिए हम लोग यहां direct method ही, यानि कि प्रत्यक्ष बिधी कहीं परियोग करेंगे, तो सबसे पहले इसके लिए चार्ट बना लेते हैं, चलिए, यहां पर हम लोगे चार्ट तियार कर देते हैं, ठीक है, चलिए, थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसको, चलिए, हो गया, यह हमारे लिए बहुत जरूरी है, प्रत्यक्ष बिधी, क्योंकि इसमें छोटे-चोटे अंक दिया है, तो प्रत्यक्ष बिधी ही आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है, चलिए, आगे पौधों की, पौधों की संख्या, पौधों की संख्या, यानकि क्लास इंटर्वल दिया न, चलिए, जीदों से दो दिया है, फिर दो से चार है, फिर चार से छे है, छे से आठ है, आठ से दस है, दस से बारा है, और बारा से चौदा है, ठीक है, यहाँ पे घरों की संख्य यह घरों की संख्या क्या मतलब f i दिया हुआ है ठीक है f i दिया हुआ है चलिए सब्सक्राइब आपको पहले क्या निकाला होगा यानि कि यह वर्ग चिन है ना वर्ग चिन है निकालना होगा वर्ग चिन है निकालना होगा सबसे पढ़र तो कैसे निकालना होगा तो कैसे निकालना होगा तो इसके बीच का तो जिरो और दो को जोड़ दीजिए और दो से भाग करेंगे तो एक इन दोरों के बीच में तो ज आई यानि कि इसमें इससे गुना करकर के तो एक ही आएगा इसमें फिर इसमें तीन दुना छे फिर पांच फिर पांच सते पैंप तीस पिर छे नवा चौन फिर देखिए एगारा दुना बाईस और तेरा तियां 49 अब इसका कुल कर लेते हैं टोटन खुल कुल चलिए तो इसको जोड़ेंगे तो यह सिग्मा एफ आई कहलाएगा ना चलिए तो यह कितना है उपर नहीं का रहा था बीस घरों का जोड़के देख लिएगा बीस आजागा एक दो तीन चार चार पांच नो नो चो पंदरा पंदरा पांच पीस आरा ना एकदम बीस 21 और यह दो 23 और 23 और 9 कितना हो जाएगा आपका 23 और 9 32 हो जाएगा चलिए तो 32 का दो तीन लगा हाथ में 36 और 5 11 11 और 5 16 16 तो आपको माध्य निकालना है तो यहां माध्य बराबर आपको बता रखे हैं सिगमा एफ आई एक साई बटा में सिगमा एफ आई यह नहोता है यानि कि 162 बटा में 20 दो सहीं कारते हैं 81 यानि कि पॉइंट में बदल देजें 8.1 यहां से माध्या गया तो यहां किस विदी का हम लोग परियोग की हैं तो यहां लिखेंगे कि हम प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष विदी का परियोग करेंगे क्यों की एकस आई तथा एफ आई कामान क्या है छोटा है छोटा है या कम है कम है इसलिए इसका परियोग करें ज्यादा रहता तो दूसरा बदी लगाते हैं